तो guys, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं JavaScript Regular Expressions के बारे में JavaScript Redux हमारी website की search functionality को बनाने में बहुत ही ज़्यादा significant role play करता है ये हमारे search functionality को काफी ज़्यादा advanced और उसे काफी ज़्यादा powerful बना देता है तो चलिए बिना time waste किये चलते हैं जल्दी से VS Code पे और इस tutorial को begin करते हैं तो जल्दी से मैं पहले तो folder बना लिदा हूँ जिसको मैं नाम दूँगा JavaScript Regex अब जल्दी से इस folder को VS Code में खोल लेते हैं और जल्दी से यहाँ पे HTML और JavaScript फाल क्रेट कर लेते हैं हम CSS file नहीं create करेंगे क्योंकि हमें बाद JavaScript का Regex function सीखना है जिसके लिए हमें styling करने की बिल्कुल भी need नहीं है अब HTML में जल्दी से यहाँ पे boilerplate डालते हैं और title डाल देते हैं JavaScript Regex उसके बाद यहाँ पे हम अपनी JavaScript लिंक कर लेंगे और अब JavaScript में आते हैं तो Regex सीखने से पहले हमें string methods के बारे में पता होने चाहिए वैसे तो string methods बहुत सारे होते हैं पर इस tutorial में हम तीनी string methods का यूज करेंगे जो की है search method, match method और replace method तो पहले मैं यहाँ पे let करके text equal to लिख देता हूँ JavaScript is a programming language अगर spelling कोई mistake हो जा तो माफ कीजेगा तो यहां मैंने के string बना लिया हम मैं यहां लिखूँगा let search equals to text.search और इसके अंदर हम double quits लगा के लिख देंगे is इसके बार यहां हम console.log में search डाल देते हैं और html में चलके live server open कर लेते हैं और यहां पे हम चलते हैं console में तो यह देखिए यहां पे हमारा index number आ रहा है इसका हमारे text के अंदर हमारा इसका 1234 यह देखिए 11th index number है तो महाँ पे 11 दिखा रहा है इसी तरह से हम यहां पे हमने search method का यूज किया और इसके अंदर हम इसके अंदर हम सेम तरीके से इस डाल देते हैं और इसके बाद console.log के अंदर डाल देते हैं match तो सेफ करके यह देखिए यहां पे हमारा जो इस है वो रिटर्न हो गया है और अगर यहां पे हम कोई ऐसा string डालते हैं जो कि हमारे टेक्स में नहीं होता तो नल रिटर्न होता और यहीं हमारा replace method भी ऐसे यूज हो सकता है तो यहां text.replace करके मैं लिख देता हूँ is और इसकी जगा जहां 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 इस है वहाँ पर मैं करना चाहता हूँ आर तो सेफ करके मैं दिखाता हूँ तो देखिए यहां पर लिखा गया जावा स्क्रिप्ट और अप्रोग्रामिंग लेंग्वीच तो अभी तक हमने तीन string methods देखे हैं जिसके इंदर हम डेटा पास कर रहे थे जो हमें text में सर्च करना था as a string लेकिन अगर मैं इन methods के अंदर जो इस लिखा है उसे double code से हटा के दो स्लेश के अंदर कर देता हूँ तो यह हमारा data वैज़ा पास हो रहा है regular expression और यहां पर मैं के बाहर modifier modifier एक special feature होता है regular expression का जो कि हम अभी देखने वाले हैं तो हमारे match method के अंदर यह जो इस लिखा है अगर मैं इसके i को capital बना देता हूँ तो यहां null return होगा और ऐसा इसलिए होगा क्योंकि हमारे string methods काफी case sensitive होते हैं तो इसी को fix करने के लिए मैं मैं यहां पर i modifier लगाऊंगो और यह देखिए यहां पर मेरा method perfectly run कर रहा है और ऐसा क्यों हुआ क्योंकि यह जो हमारा i modifier होता है यह perform करता है case insensitive matchmaking तो i modifier use करने के बाद हमारा फरक नहीं पड़ता है कि data upper case में है lower case में अगर हमारा G modifier का अलग example लिख देता हूं और उपर वह match जो हमारा string method है उसे अलग कर देता हूं क्योंकि यह code आपको में बाद में देने वाला हूं तो जब आप इसे access करें तो यहां को पूरी structured भी में मिलेगा तो अब देखते हैं कि हमारा G modifier क्या कर सकता है तो यहां पर हम लिख लेते हैं let g equals to text.match और इसके अंदर अब हम data लिखेंगे a तो यहां पर अगर मैं यहां पर small a बनाता हूं तो यहां पर देखते हैं कि हमारा बस एक वार यह return कर रहा है जबकि यहां पर हमारे टेक्स में तो यह काफी बार आ रहा है और यहां अगर मैं जी मोडिफायर लगा दूं तो यह देखिए six times return करने लगा और इसा इसलिए हुआ क्योंकि जो हमारे आ यह सब्सक्रोस करते हैं कि आप हमें यह से ज्जारा क्यरेक्टर्स हमारे टेक्सट में मैच करवाने हैं तो यहां में कि लेट करके बना लिता हूं अबी सी कोईल टू एक्स टोट मैच और अब हम अपने पैटर्ण मेने जो डेटा हमें search करवाना है उसमें दो करेक्टर्स डालेंगे ए और आई और उसके बार यहां पर हम जी मोडिफाय लगा देते हैं कि अब यहां कंसोल डॉट लॉट में भी हम एबी सी कर देते हैं और उसके बाद सेफ करके देखेंगे आप तो अब यह नल दिखा रहा है क्योंकि इसे और यह क्रिक्टर लगा तो अब आगर मैं यांप रितर्न करना तो यही फीचर है ब्रैकेट्स का आप ब्रैकेट्स के अंदर एक से ज्यादा अगर करेक्ट्रस डालना चाहिए तो डाल सकते हैं और उन सभी को वो सेपरेटली हमारे टेक्स्ट में मैच करेगा तो इस डॉक्यमेंटेशन की लिंग मैंने डिस्क्रप्शन में डाली देगा है तो वहां जाके आप यह जो बचे हुए एक्स्प्रेशन साइब रैकेट के इन सभी को ट्राई कर सकते हैं और स्पेशली यह नॉट वाली जरूर कीजिएगा क्योंकि यह काफी इंट्रेस्टिं कर सकते हैं तो अगर मैं यहाँ पर यह वापस लिग देता हूं और यहाँ पर आई को केपिटल लेटर हमें लिख देता हूं तो अब वीछ सेफ करेंगे तो यह बेसी मुंद क्योंकी कैपिटल परी तो है नीवाप हुंकर ओर स्मोल यह एर ही क्योंकी अभी केस्स करा सब्स कर सकते हैं तो यहाँ पहले में मैठा करक्तर करके हैं न्यू टेक्स्ट बनावा जिसमें कुई लॉजिक नहीं है कोई थी सारी लंग्वेजिज रिए यूस के लिए पर बस और जुआ नहीं रहा था अब यहां पे हम लेट करके बना लेते हैं है अधुन तो इक्वल्स तू न्यू टेक्स डॉट मैच और इसके अंदर सबसे पहले हम में टाक्रक्टर यूज़ करेंगे डिश वाला तो यहां स्लैश लगा के यहां पर एक स्लैश डी अब यहां पर कंसोल डॉट लॉट में हम एक डाल देते हैं कि और उसके बाद सेफ करके देखते हैं तो यह देखिए यह हमें वन रितन कर रहा है क्योंकि वन ही वो डिजिट है जो पहले आ रही है हमारे निउटेक्स और अगर मैं गलोबल ऑपरेटर लगा उन तो यह वन-0-0 जित्नी वहीं डिजिट हमाएं निउटेक्स में सब रिट पर इसमें आप देख रहे होंगे कि इसमें नंबर और वर्ट्स तो है पर हमारा वह परसेंट नहीं है तो उसके लिए देखते हैं कौन सा मेंटरा करेक्टर यूज कर सकते हैं तो आय थिंग यह करता है तो यह देखिए यहां पर हमारा परसेंट आ गया है और जो जित्ते भी स्पेस हैं वह सब भी रिटन हो रहे हैं हमारे कैपिटल डालने से तो इसी तरह से आप यह जो बाकी के मेटा क्रक्टर हैं इनका भी यूज कर सकते हैं मैं सबी करके नहीं दिखा सकता मना वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी तो अब हम चलते हैं कॉन्टिफायर कमेंट करते हैं और उसके बाद हम लिखेंगे let new text equal to javascript is very good programming language उसके बाद हम let quant करके लिख लेते हैं new text.match slashes लगाके a लिख देते हैं n की जगा और लिखते हैं plus और global operator लगा लेते हैं उसके बाद हम console.log में quantity डालेंगे और से safe करके देखते हैं तो यह देखिए हमें जितने भी a है सब रिटन कर रहा है और अगर आप सोच रहे हैं कि यह तो हम बिना quantifier का यूज की भी कर सकते थे तो आप बिलकुल सही सोच रहे हैं लेकिन quantifier का बस इतना ही यूज नहीं है यह देखिए और भी काफी सारी quantifier होते हैं जिनके जो functions हैं वो आप नॉर्मल यूज नहीं कर सकते हैं तो अगर हम यहां पर न्यू टेक्स में कोच चेंजिस करें सब्सक्राइब यहां जावास्क्रिप्ट लेंग्विज की स्पेलिंग में हम यह डवल लिख देते हैं उसके बार यहां मैच में आगे कर्ली ब्रैकेट लगा देते हैं प्लस की जगह और उसके अंदर टू यहां जहांग डरफारी था सिर्फ के संग मेермह आद्योज की सपेलिंग वहां नहीं होगा अगर मैं यहां टू की जगहाराम थ्री कर दे तो यहीं वही एक स्पेशल फीचर्से क्स riverineers के और भी कुछ अलग तरह के quantifiers होते हैं जो कि आप यूज करकर करके देख सकते हैं तो अब हम कुछ reject के object methods के बारे में जानते हैं और उसके बार हम इस वीडियो को end करेंगे तो सबसे पहले देखते हैं test method तो यह test comment कर ले दें और उसके बाद हम यहाँ पे let करके लेखेंगे text equals to यहाँ पे हम पैटर्न डाल देंगे अपना जिसमें हम पास करेंगे ए और डॉट करके हम लिखेंगे टेस्ट और इसके अंदर हम वो टेक्स लिख देंगे जिसमें कि हमें यह पैटर्न मैच करना है तो जावस्क्रिप्ट इजा प्रोग्रामिंग लैंगोईज लिख देते हैं यहाँ तो अब हम अपना और अगर आप चाहें तो यहां पूरा टेक्स लिखने की रोगत नहीं है आप सिंपली इस पूरे टेक्स को हटा के जो हमने उपर लेट कर रखा है निव टेक्स्ट सिर्फ वही लिख सकते हैं तो यहां देखिए फाल्स रिटन हो रहा है क्योंकि के तो है नहीं उसमें अग हैं तो जैसे कि अगर मैं यहां पर लैट पैटन एक्वल टू कल लेता हूं जो हमारा पैटन है एं और उसके बाद मैं यहां पर यह एक ही जगह यहां पर सिंपली पैटन लिख सकता हूं तब भी हमारा फंक्शन वैसा ही वर्क करगा जैसे पहले कर रहा था तो यह को देखते हैं तो exact method हमारे pattern को string में match करता है और जो पहला match आता है उसे हमें return कर देता है तो हम यह लेट करके लिख देते हैं exact equal to यह pattern डालते हैं a.exec और इसके अंदर हम new text डाल देते हैं तो यहां पे तो यहां पे हम एक ही जगह डाल देते हैं तो यह देखिए यहां पर हमें एक ही जगह डाल सक्टेक्स रिटन होगा और अगर यहां पर हम एल की जगह ओ डाल तो और रिटन होगा और उसका इंडेक्स नमर रिटन होगा और अगर हम ऐसा कोई बैटन डाले जो कि हमारे न्यू टैक्स में कंटेन ना गड़ता हो तो हमें एक नल ऑप्जेक्ट रिटन होगा सब्सक्राइब कर देख सकते हैं तो हम जावस्क्राइब का नॉर्मल यूज ज्यादा नहीं करते हैं क्योंकि इसका यूज तब ही होता है जब टैक्स से रिलेटेड कोई सर्च और प्लेस ऑपरेशन हमें कनने होते हैं जो कि जनरली हम जो गेम्स और प्रजेक्ट बनाते हैं में नीड नहीं होती है तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं किसी और वीडियो में है तो बाइगाइज हैपी कोडिंग